दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तथा उत्तर प्रदेश के अन्य आयोगों और भर्ती बोर्डों द्वारा आयोजित परीक्षाओं के राज्य विशेष अध्ययन सामग्री के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है यूपी स्पेशल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों यूपी स्पेशल से संबंधित कई प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं जिनको अच्छे से तैयार करना जरूरी है। इस वीडियो में हम बहुत जल्दी-जल्दी महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे ताकि आप कम समय में अधिक से अधिक प्रश्नों को कवर कर सकें। पहला प्रश्न है, सत्रह सौ चौरासी में लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण किसने कराया? तो उत्तर है आसफुद्दौला ने लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण कराया था। अगला प्रश्न है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपनी पत्रिका कविवचन सुधा में किस आंदोलन का समर्थन किया था? तो स्वदेशी आंदोलन का। अगला प्रश्न है, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे किन शहरों से गुजरता है? तो याद रखिएगा लखनऊ, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ और गाजीपुर जनपदों से। अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाने वाला कर कौन सा है? तो स्थानीय मेलों पर लगाया जाने वाला कर ये ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाता है। अगला है, सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है किसे? तो इमदाद खानी घराना ये इटावा में है। अगला प्रश्न है, भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना कब हुई थी? तो 1975 यानी 1975 में। उत्तर प्रदेश में मार मृदा कहाँ पाई जाती है? तो ये झांसी में पाई जाती है। अगला है दोस्तों, शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा किसने दी थी? तो रहमुद्दीन खान ने। मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है कहाँ पर? तो गोवर्धन में। और प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय कहाँ खोला गया था? तो याद रखिएगा प्रयागराज में प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया था। अगला प्रश्न है, वह जनजाति जो बहुविवाह प्रथा को आचरित करती है, तो ये जौनसारी जनजाति है जिसमें बहुविवाह प्रथा प्रचलित है। अगला प्रश्न है, काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन है? तो बाबू शिव प्रसाद गुप्त काशी विद्यापीठ के संस्थापक हैं। उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय कितने हैं? तो चार हैं। और उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन की इकाई क्या है? तो ये बीघा है।
अगला है, उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की थी किस पंचवर्षीय योजना में? तो याद रखिएगा दसवीं पंचवर्षीय योजना में। और एक है और है उत्तर प्रदेश में मूल्यवर्धित कर यानी वैट, वैल्यू एडेड टैक्स कब लागू हुआ था? एक जनवरी 2008 से। उत्तर प्रदेश में एक रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की गई है? तो ये लालगंज रायबरेली में। और एक महत्वपूर्ण प्रश्न, कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक कहाँ पर है? तो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव की स्थापना कहाँ की गई है? तो याद रखिएगा आगरा में। और गंगा, यमुना, गोमती और झेलम नदियों में से एक उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है, तो आप जानते हैं झेलम नदी उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। भारत में चावल कृषित क्षेत्र यानी जहाँ पर चावल की कृषि की जाती है, इसमें उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो क्षेत्र के आधार पर प्रथम स्थान है। उत्तर प्रदेश की नई कृषि नीति में कृषि विकास की दर निर्धारित की गई है कितना? तो 2013 की कृषि नीति के अनुसार पाँच दशमलव एक प्रतिशत जो है कृषि विकास दर निर्धारित की गई है। उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधनों का अवरोही क्रम क्या है? तो पहले स्थान पर नलकूप, दूसरे पर नहरें, तीसरे पर तालाब और कुएं और चौथे पर अन्य साधन हैं। अगला है उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल यानी कैश क्रॉप कौन सी है? तो ये गन्ना है। प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है कहाँ पर? तो चित्रकूट में प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज की स्थापना कहाँ की गई है? लखनऊ में। और सी ए डी उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइन परियोजना का केंद्र कहाँ पर है? तो ये लखनऊ में है। और उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय जाना जाता है किस नाम से? तो राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है उत्तर प्रदेश का मुक्त विश्वविद्यालय। संगीत शिक्षा के लिए उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वो है भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय। भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ को डीम्ड विश्वविद्यालय कब बनाया गया? तो 24 अक्टूबर सन 2000 को। उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज है। उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क कहाँ पर है? तो लखनऊ में है। रानी लक्ष्मीबाई बांध कहाँ पर है? तो बेतवा नदी पर। और उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्थित है? तो याद रखिएगा ये सहारनपुर में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ पर है? तो ये लखनऊ में है। शस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र झांसी में है। और आप देख सकते हैं भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान ये कानपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, शीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये प्रयागराज में है। कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान तो ये आगरा में स्थित है।
अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से मिलान करना है। लकड़ी के खिलौने वाराणसी में बनाए जाते हैं, खेल का सामान मेरठ में, पीतल की मूर्तियां मथुरा और दिया सलाई उद्योग बरेली में प्रचलित है। एक और प्रश्न है, doctor Ambedkar institute of technology for handicapped कहाँ पर है? तो ये कानपुर में स्थित है। सही सुमेलन करना है दोस्तों, रेणुकूट एल्यूमिनियम के लिए, ऋषिकेश एंटीबायोटिक दवाओं के निर्माण के लिए, मेरठ खेल के सामान और अलीगढ़ ताला निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है आपका, देखिए, आंवला उर्वरक उत्पादन का केंद्र है, मोदीनगर में रबर निर्माण किया जाता है, बाराबंकी पॉलीफाइबर के लिए और कानपुर में विस्फोटक यानी एक्सप्लोसिव का निर्माण किया जाता है। फिरोजाबाद कांच की चूड़ियों के लिए, कानपुर चमड़े के सामान के लिए, नजीबाबाद प्लाईवुड और सहारनपुर कागज और लुगदी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। अगला है दोस्तों, इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज रायबरेली में है, ट्रांसफार्मर फैक्ट्री झांसी में है, कृत्रिम अंग निर्माण निगम ये कानपुर में है और उर्वरक कारखाना फूलपुर प्रयागराज में स्थित है। उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत का अध्यक्ष निर्वाचित होता है कैसे? तो जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा अपने में से ही जिला पंचायत अध्यक्ष का निर्वाचन होता है। उत्तर प्रदेश में ग्राम प्रधान का निर्वाचन होता है तो पंचायत की सीमा क्षेत्र की निर्वाचन सूची में शामिल सभी निर्वाचकों के द्वारा पंचायत के सीमा क्षेत्र के निर्वाचकों में से। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, किशोरी शक्ति योजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो दोस्तों किशोरी शक्ति योजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश में किया गया है। गैंडे को पुनर्वासित करने का कार्य किस राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता का प्रतिशत कितना है? तो सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत। और जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के प्रमुख 10 लाखी नगरों का सही क्रम क्या है? तो पहले पर कानपुर, दूसरे पर लखनऊ, तीसरे पर गाजियाबाद, आगरा और वाराणसी हैं। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का यह जिला सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है, तो गाजियाबाद का जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के अधिकतम घनी आबादी और न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले, तो गाजियाबाद सर्वाधिक जनघनत्व और ललितपुर सबसे कम जनघनत्व वाला जिला है। 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये श्रावस्ती है। और वह धार्मिक समुदाय जिसका उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है तो सिख हैं, हिंदू और मुस्लिम के बाद। उत्तर प्रदेश का आगरा, प्रयागराज, कानपुर और लखनऊ में से वह नगर जो राष्ट्रीय महामार्ग दो के द्वारा नहीं जोड़ा जाता, तो ये लखनऊ है। जौनपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ और सोनभद्र में से वह जनपद जो प्रयागराज जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता, तो ये है सोनभद्र।
अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के निम्न जिलों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम क्या है? तो उत्तर से दक्षिण यहाँ पर आप देख सकते हैं सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर और संत रविदास नगर हैं। अगला प्रश्न है जिलों के मुख्यालय, तो जालौन का मुख्यालय उरई है, कानपुर देहात का अकबरपुर माती और संत रविदास नगर का भदोही और कुशीनगर का पडरौना है। जनपद और उनके मुख्यालय का मिलान करना है। अंबेडकर नगर का अकबरपुर, कानपुर देहात का अकबरपुर माटी, जालौन का उरई और सिद्धार्थनगर का जिला मुख्यालय नौगढ़ है। अगला प्रश्न है, वह अनुसूचित जनजाति जो बिजनौर जिले में निवास करती है, तो ये माहीगीर है। सुरहाताल पक्षी विहार किस जिले में है? तो ये बलिया जिले में है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कौन सा है? तो हस्तिनापुर वन्य जीव विहार, ये यूपी का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार है। गाजियाबाद जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातत्विक सामग्री प्रतिबिंबित करती है किस संस्कृति को? तो हड़प्पा संस्कृति को। यहाँ पर देखिए यूपी को समय समय पर दिए गए नाम और वर्ष, उत्तर पश्चिमी प्रांत 1836, आगरा और अयत अवध का संयुक्त प्रांत 1877, संयुक्त प्रांत 1937 और उत्तर प्रदेश इसका नाम 1950 में पड़ा है। सही सुमेलन करना है। यहाँ पर देखिए टेराकोटा या पक्की मिट्टी के बर्तनों के लिए गोरखपुर, लकड़ी के खिलौने वाराणसी में, चीनी मिट्टी के बर्तन चिनहट और कांच का सामान फिरोजाबाद में बनाया जाता है। धुरिया लोक नृत्य कहाँ का है? तो ये बुंदेलखंड का है। धुरिया बुंदेलखंड, धीवर कहार और नटवरी पूर्वांचल का लोक नृत्य है। कार्तिक कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? तो बुंदेलखंड का। बनारस घराने से संबंधित हैं कौन कौन लोग? तो मोतीबाई, रसूलन बाई, सिद्धेश्वरी देवी, ये सभी लोग बनारस घराने से संबंधित हैं। उपनाम और उनके स्थानों से मिलान करना है। जोश मलिहाबादी, रघुपति सहाय फिराक गोरखपुर के, जिगर मुरादाबाद और चकबस्त लखनऊ के हैं। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत कौन सा है दोस्तों? तो ये बिरहा है। और देखिए लोकगीत और क्षेत्र का मिलान करना है यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं बिरहा पूर्वांचल का, रसिया ब्रजभूमि में, आल्हा बुंदेलखंड और कजरी अवध क्षेत्र में प्रचलित है। इसी तरह सही सुमेलन करना है। आल्हा महोबा में, रसिया बरसाना में और कजरी मिर्जापुर में गाई जाती है। और देवा शरीफ बाराबंकी में स्थित है, आल्हा महोबा में प्रचलित है और कजरी मिर्जापुर में गाई जाती है। अगले प्रश्न पर आते हैं, उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर है? तो ये लखनऊ में है। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ में है।
मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? तो ये रामपुर में है। और एक प्रश्न जो बार बार पूछा गया है पिछले परीक्षाओं में कि उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौन सा है? तो ये कौशाम्बी है। भारत कला भवन संग्रहालय कहाँ पर है? वाराणसी में है। और जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष जनसंख्या का अनुपात कितना था? तो 912 महिलाएं प्रति हजार पुरुष। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन से हैं? तो लाइमस्टोन और डोलोमाइट ये उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज हैं। अगला है कोयला सोनभद्र में, बलुआ पत्थर मिर्जापुर में, सिलिका बालू ये प्रयागराज से प्राप्त किया जाता है। उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किसे कहा गया है? तो ऐसे कृषक जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है उनको सीमांत कृषक कहा जाता है। देश में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है किसका? तो आलू और गेहूं का। लाल मिट्टी प्रदेश के किन जनपदों में पाई जाती है? तो मिर्जापुर और झांसी में। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल कौन सी है? तो ये खाद्यान्न फसल गेहूं है। और आप देखिए देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो लगभग साढ़े दस प्रतिशत। उत्तर प्रदेश का पारीक्षा बांध अवस्थित है किस नदी पर? तो ये बेतवा नदी पर है। सही सुमेलन करना है गंगा वाराणसी, गंगा नदी के किनारे वाराणसी है, गोमती नदी के किनारे सुल्तानपुर, गोरखपुर राप्ती नदी के तट पर और अयोध्या सरयू नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है निचली गंगा नहर का उद्गम स्थल कहाँ है? तो नरोरा में। गंगा नदी उत्तर प्रदेश में किस जनपद में प्रवेश करती है? तो बिजनौर में। और उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना कौन सी है? गोकुल बैराज परियोजना, ये उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है। अगला है तीर्थस्थल और नगर, तो चक्र तीर्थ नैमिषारण्य में है, गोविंद देव मंदिर वृंदावन में, सलीम चिश्ती की दरगाह फतेहपुर सीकरी में और बौद्ध और जैन मंदिर ये कौशाम्बी में स्थित है। अगला प्रश्न, प्रतिवर्ष सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है कहाँ पर? देवा शरीफ बाराबंकी में। सारनाथ कहाँ पर है? तो ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में। सबसे पहले केंद्रीय विश्वविद्यालय किसे घोषित किया गया था? बी एच यू वाराणसी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को सबसे पहले उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया था। हिंदुस्तानी एकेडमी जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा और विकास के लिए स्थापित किया गया था, ये प्रयागराज में है। पहरिया जनजाति निवास करती है सोनभद्र में। कर्मा किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? तो ये सोनभद्र का लोक नृत्य है। सूची एक और दो का मिलान करना है। कनक भवन अयोध्या, कामदगिरी पर्वत चित्रकूट, कालिंजर दुर्ग बांदा और देवा शरीफ बाराबंकी में स्थित है। सैयद सालार मेला आयोजित होता है कहाँ पर? तो ये बहराइच में।
सही सुमेलन करना है पारंपरिक मेला और आयोजन स्थल का। पशु मेला बटेश्वर में, ध्रुपद मेला वाराणसी में, गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर और माघ मेला प्रयागराज में आयोजित किया जाता है। अगला है माघ मेला का आयोजन प्रयागराज में, झूला मेला वृंदावन में, पशु मेला बटेश्वर में और देवा मेला या देवा शरीफ बाराबंकी में स्थित है। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? तो ये शारदा नहर है। अमीर खुसरो का जन्म कासगंज में हुआ था, पटियाली नामक स्थान पर। और आप देखिए मिर्जा गालिब का जन्म आगरा में और जोश मलिहाबाद लखनऊ से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, आगरा स्थित दयाल बाग संबंधित है किससे? तो ये राधा स्वामी पंथ से संबंधित है। अगला है कांग्रेस का अधिवेशन वर्ष और उत्तर प्रदेश में स्थान अठारह सौ बानवे में प्रयागराज में, 1905 में वाराणसी में, 1936 में ऐतिहासिक लखनऊ में और 1946 में कांग्रेस अधिवेशन जो है मेरठ में आयोजित किया गया था। उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है कहाँ पर? प्रयागराज में। गोविंद वल्लभ पंत सागर ये सोनभद्र जनपद में स्थित है। और औद्योगिक केंद्र और प्रमुख उद्योगों का मिलान करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगरा में पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसके अलावा बहुत ही महत्वपूर्ण है कानपुर में चमड़े का सामान, मेरठ में खेलकूद का सामान और मुरादाबाद में धातु पात्र और पीतल के बर्तन प्रसिद्ध हैं। मिट्टी के बर्तन या जो है चीनी मिट्टी के बर्तन खुर्जा बुलंदशहर में, काष्ठ नक्काशी सहारनपुर में, काष्ठ पादुका खड़ाऊ पीलीभीत में और जरी का काम बरेली में किया जाता है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में लखनऊ में स्थित हैं तो जल संस्थान, नगर निगम, विकास प्राधिकरण और जिला नगरीय विकास अभिकरण ये सभी लखनऊ में स्थित हैं। डीजल लोकोमोटिव कारखाना कहाँ है? वाराणसी में है। इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री नैनी में, तेल शोधक संयंत्र मथुरा में है और यमुना एक्सप्रेसवे का जो विस्तार है वो ग्रेटर नोएडा से आगरा तक है। एक महत्वपूर्ण संस्थान है भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान, ये झांसी में है। वह क्षेत्र जो भारत के 22 क्रांतिक प्रदूषित क्षेत्रों में शामिल है तो ये यूपी का सिंगरौली है। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण कहाँ कराया था? सरधना मेरठ में। उत्तर प्रदेश में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया गया है कहाँ पर? तो ये इटावा में। और ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थापित किया गया है फिरोजाबाद में, पहले ये गौतम बुद्ध नगर में प्रस्तावित था। अगला है उत्तर प्रदेश में विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो 2005 में। उत्तर दक्षिण तथा पूरब पश्चिम गलियारे मिलते हैं कहाँ पर? ये झांसी में। और उत्तर प्रदेश में बौद्ध सर्किट का भाग कौन सा है? तो देखिए कपिलवस्तु, कुशीनगर, संकिसा, श्रावस्ती और सारनाथ, ये उत्तर प्रदेश में बौद्ध परिपथ के भाग हैं।
उत्तर प्रदेश का वह जनपद जहां अल्पसंख्यकों का सर्वाधिक केंद्रीकरण है, तो रामपुर में। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश सरकार की महत्वाकांक्षी एट लेन प्रवेश नियंत्रित गंगा एक्सप्रेसवे परियोजना का विस्तार उत्तर प्रदेश के दो परस्पर अधिकतम दूरी वाले जनपदों के मध्य प्रस्तावित है, तो ये नोएडा और बलिया के मध्य। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो यूपी स्पेशल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।